ये हैं लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसेते नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कोमल गुपता वोईस टीवी पर आपका स्वागत रोजवाद की वार्ड नंबर 47 आस्वाबाद तंकी के छेत्र में एक महिने से पानी नहीं आ रहा है जिहां शेहर कॉंग्रेस सेवाद लद्यक्ष नुरुल हुदा लालाराइन गांधी ने बताया कि वार्ड नंबर 47 कलावती स्कूल के पीछे रेश्मा धर्म काटा वाले शेत्र और टावर वाली गली के छेत्र में पानी की गंबीर समस्या है और इस छेत्र को किशन नगर ब जारी है पहले सुबह साड़े च्छे बजे पानी आता था और शाम को साड़े तीन बजे अब इस शेत्र में पानी बिलकुल नहीं आ रहा है जनता बहुत परिशान है लोगडाउन होने की वजह से और परिशानी का जनता को सामना करना पड़ रहा है प्रदेश सरकार की सु सबाब दें अगर 48 घंटे में पाइप में पानी नहीं छोड़ा गया तो आंदोलन भी होगा और इसके जिम्मेदार इस माहौल में नगर निगम के अधिकारी होंगी तो पानी के लिए असता जाने की समस्या पानी की यह है क्या कहते हैं यहां का पानी आसावाद पानी तेंगी से पानी आता था आससे ती दिन पहले घुब अच्छा पानी आता था कोई प्रिषा नहीं नहीं थी एक भहिना करी होगा जब से यहां पर पानी का रहम बन लगा साड़ाशे पानी आता था तो पानी लोग भड़ते दें लाट भी आते दी लौड़ाउन में पानी बंद हो कर दिया गया असा बात कि ठंकी से अब पानी आता है यहां पर कहते हैं पोई सुनभाई नहीं होई लेकिन अब तीस हमने काया दो दिन के अंदर टैम देते हैं अगर चोविच घंडे के अंदर पानी नहीं छोड़ा गया तो लॉल टाउन छोड़ करका और उसको सड़कपन उतर रंगे उसकी जुम्यदारी नगर निगम की होगी पानी पानी से पर जाने